हेलो एवरीवन, ये जो वीडियो है वो स्पेसिफिकली Transactional Analysis के ऊपर है। बहुत से लोग जानना चाहते हैं कि Transactional Analysis होता क्या है। तो आ, क्योंकि हमें लगता है कि ट्रांजैक्शन वर्ड जो है वो एक तरह से थोड़ा मिसलीडिंग है। हमको लगता है ट्रांजैक्शन मतलब शायद कोई फाइनेंशियल या कमर्शियल एनालिसिस है, कमर्शियल जो हम ट्रांजैक्ट करते हैं। लेकिन अगर हम देखें तो दुनिया में, ज़िंदगी में, हमारी ज़िंदगी में जो एक दो दो जनों के बीच में एक तरह का लेन देन होता है या बातचीत होती है, वो भी एक तरह का ट्रांजैक्शन है, क्योंकि एक रिसीवर है, एक गिवर है। तो यहाँ हम वो बात कर रहे हैं बिहेवियर साइंस की, जहाँ पे आप दो जनों के बीच में जो ट्रांजैक्शन हो रहा है या बातचीत हो रही है, वो बातचीत के जिस तरह से हम चाहते हैं दूसरे को कम्युनिकेट करना, वो उस लेवल पे क्यों नहीं हो पाती है, क्या रीजंस होते हैं कि कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं relationships में, बिजनेस में, आ, या हमारे कोई भी Life positions में। तो इसमें बहुत बहुत इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट्स हैं। ये आपकी ego states के बारे में बात करते हैं, यहाँ पे हम समझते हैं। तो जो एक इंसान है उसके अंदर बहुत सी सब पर्सनालिटीज़ होती हैं, लेकिन तीन प्रीडोमिनेंट पर्सनालिटीज़ होती हैं, जैसे कि Parent, Child और Adult. तो भले ही इसका कोई रिलेशन आपकी एज से नहीं है, तो आप कितने भी साल के हों, लेकिन उसके बावजूद आप एक, आप में एक Child ईगो भी है। तो जब सामने वाला कोई बात बोलता है तो आप उसको किस ईगो स्टेट पे ले रहे हो, उसके हिसाब से वो ट्रांजैक्शन का रिज़ल्ट होगा। तो अगर इसमें अलग अलग नाइन पोजीशंस है, कॉम्प्लीमेंट्री पोजीशंस, जो Parent टू Parent या Parent टू Adult है या Parent टू Child है, जो ये तीन जो कॉम्बिनेशंस हैं, इसके बहुत सारे, इसके नाइन जो कॉम्बिनेशंस बनते हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशंस होते हैं, there are complementary and there are ulterior combinations also, जहाँ पे अल्टीरियर मैसेज होते हैं। तो किस तरह से आप, आप पहचान सकते हो कि सामने वाला या आप कौन से ईगो स्टेट में हो। और ये सिर्फ अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है, जब हम ये सब चीज़ें समझते हैं तो हम उसका चेंजेस ला सकते हैं हमारी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, हमारे घर परिवार के अंदर, हमारे सोशल स्टेटस के अंदर, और उसकी वजह से जो भी कम्युनिकेशन, रिलेशनशिप या सोशल प्रॉब्लम्स हो रही हैं वो सब सॉल्व हो सकती हैं। तो it's a very interesting subject. यहाँ पे लाइफ स्क्रिप्ट्स के बारे में बात होता है, तो हम अपनी लाइफ की स्क्रिप्ट खुद बनाते हैं, तो we can create our own life script. It is based जो हमारे एक्सपीरियंसेस हैं एज अ Child और किस तरह से हमने ऑब्जर्व किया, हम कुछ लोगों को मॉडल करने की कोशिश करते हैं। तो बहुत सी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं, लाइफ स्क्रिप्ट है, Strokes हैं, हम अलग अलग रोल्स प्ले करते हैं और इसके अंदर अलग अलग हम drama है, Rackets है और बहुत सी चीज़ें होती हैं हमारी लाइफ में। सो बहुत ही इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है और ये सब्जेक्ट बहुत लाभदायक है, हमको बहुत ही काम करता है हमारे लिए, not just as any person, as any role जो भी हम प्ले करते हैं, as a parent, as a child, as a student या एक ऑफिस में, as a sales person, as a businessman. So please join, it's it will help you a lot. Thank you.